नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, आज का हमारा ये छोटा सा वीडियो आपके लाखों रुपए बचा सकता है। साथ ही साथ अगर आप घर बनवा रहे हैं, मायने नहीं रखता है कि वो बड़ा घर है या छोटा घर है, लाखों रुपए तो बचा ही सकता है, साथ ही साथ आपको ज़िंदगी भर परेशान होने से भी बचा सकता है। पूरा माजरा क्या है आपको इस वीडियो में पता चलेगा दोस्तों, और वीडियो के अंत में मैं आपको इससे कैसे निजात पा सकते हैं उसकी भी जानकारी दूंगा, तो वीडियो पे बने रहिए दोस्तों। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये घर किस तरह से बनाया जा रहा है। ये बहुत बड़ा घर नहीं है, इसके अंदर दो रूम है, एक किचन है और एक हॉल है, और बिल्कुल नॉर्मल सा जिस तरह से घर बनाया जाता है उसी प्रकार कमोबेश आपको ये घर देखने को मिलेगा। खिड़की में बॉक्स डिजाइन लगाया गया है, वो बात अलग है कि जो लेफ्ट वाला खिड़की है उसके बॉक्स डिजाइन को भी टेढ़ा कर दिया मिस्त्री ने। तो ये सब तो मान लीजिए कि सुधारा जा सकता है, इसको मान लीजिए कि कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो बड़ी गलती हुई है जो ज़मीन मालिक ने करवाई है वो है दोस्तों इस घर का जो प्लिंथ बीम ढाला गया है, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। ये देखिए कुछ इस तरह से ये घर बनाया जा रहा है। और चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कि जो plinth beam ढाला गया है वो कहां पे ढाला गया है और किस तरह से ढाला गया है। दोस्तों इस तरह से अगर आप घर बनवाते हैं तो भविष्य में आपको दोस्तों पाँच साल छः साल के बाद में इस घर को तोड़ने तक का नौबत आ सकता है दोस्तों। इसलिए जब भी घर बनवाएं छोटा ही बनवाएं, दो पार्ट में करके बनवाएं, लेकिन दोस्तों क्या करें कि प्रॉपर प्लानिंग के साथ बनवाएं दोस्तों, ताकि आगे चल के कोई दिक्कत ना हो। इसके plinth beam को देखेंगे तो ये ज़मीन से लगभग लगभग आपको एक फीट ऊपर नज़र आएगा। जो अभी का ज़मीन लेवल है उससे एक फीट ऊपर दोस्तों नज़र आएगा। ये ही floor level भी होगा दोस्तों, घर में जो फर्श बनता है वो इसी लेवल पे आएगा, ठीक है। अगर बगल वाले बने हुए घर को देखते हैं दोस्तों तो उसका प्लिंथ लेवल इससे ज़्यादा ऊंचा है, मतलब कि मोहल्ला वाले ने अच्छे तरीके से प्लानिंग करके घर बनवाया है। अब इन्होंने क्या किया है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। रोड पहले दिखा देता हूँ दोस्तों। एक कच्ची रास्ता इस घर के आगे से गुजर रहा है, आपको मैं दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये जो कच्चा रास्ता है ये अभी बना हुआ नहीं है दोस्तों। आने वाले दो से तीन साल छः महीने जब भी सरकार की नींद खुली दोस्तों ये रोड बनेगा ही। रोड बनने का मतलब है दोस्तों करीब करीब एक फीट दोस्तों रोड ऊंचा हो ही जाएगा। तो हमारा घर भी एक फीट ऊंचा है और ये जो ज़मीन है ये भी लगभग लगभग, चूंकि उसमें क्या होगा कि अगर पीसीसी भी किया जाता है, पत्थर का एक लेयर बिछाया जाएगा, थोड़ा सा मिट्टी भरा जाता है, पत्थर बिछाया जाता है और उसके बाद पीसीसी किया जाता है।
एक फीट आप मिनिमम मान सकते हैं कि एक फीट तो ये ऊंचा होगा ही। अब सरकार कितना ऊंचा करके रोड बनवाती है ये उस पर डिपेंड करता है, ये कोई फिक्स आंकड़ा नहीं होता है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दे रहा हूँ कि अगर अभी ही जब रोड बनेगा उसके साथ ही क्या होगा कि हमारा जो घर का फर्श का लेवल है वो ज़मीन के लेवल के बराबर आ जाएगा। बात यही ख़त्म नहीं होता है दोस्त, साल भर के बाद, चार साल के बाद, पाँच साल के बाद जब भी रोड ख़राब होता है सरकार क्या करती है कि रिपेयरिंग करवाती है, फिर से एक पीसीसी का उस पर लेयर चढ़ेगा दोस्तों। उसमें क्या होगा कि हमारे जो रोड का हाइट है वो घर के फर्श के हाइट से ऊंचा हो जाएगा। उस केस में क्या होगा, आप भी जानते हैं कि जो रोड का पानी है, रोड पे जो बहने वाला पानी है वो क्या होगा कि घर में आने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। चूँकि आपका घर ही जब नीचे रहेगा दोस्तों तो घर के आगे भी आप मिट्टी नहीं भरवा पाइएगा, क्योंकि अगर मिट्टी भरवाइएगा तो क्या होगा कि बाहर में ऊंचा हो जाएगा, आपका घर नीचे हो जाएगा, ऐसा भी आप नहीं चाहेंगे। तो आप जो है पूरी तरीके से इस चक्रव्यूह में फंस जाएंगे दोस्तों। और अंत में आपको क्या करना होगा कि या तो फर्श उखाड़ करके आपने घर का हाइट अच्छा खासा दिया है तो फर्श को ऊंचा कर सकते हैं, और अगर आपने घर का नॉर्मल हाइट दिया है तो उसमें क्या करना होगा कि आपको घर के छत को दोस्तों उखड़वा करके और उसको ऊंचा करके ढलवाना होगा। आप समझ सकते हैं कितना बड़ा नुकसान होगा दोस्तों। इसलिए जब भी घर बनवाएं, अगर आपके आसपास घर नहीं बना हुआ है तो अढ़ाई से तीन फीट कम से कम दोस्तों plinth beam ka height रखें, यही सही तरीका है। तो फिर मिलते हैं, उम्मीद करते हैं आपको ये बातें समझ में आई होगी। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।